पड़ोसी मुल्क पाकिस्तान हर घड़ी हिंदुस्तान से बातचीत का इंतजार कर रहा है। क्या पाकिस्तान का ये इंतजार खत्म होगा? सवाल यही है। दरअसल न्यूयॉर्क में काउंसिल फॉर फॉरेन रिलेशंस में एक कार्यक्रम हुआ जिसमें भारत के विदेश मंत्री एस जयशंकर ने पाकिस्तान को आईना दिखाया है। दरअसल एस जयशंकर ने पाकिस्तान को आईना दिखाते हुए कहा है कि हर कोई अपने पड़ोसी मुल्क से बातचीत करना चाहता है। दरअसल न्यूयॉर्क में काउंसिल ऑन फॉरेन रिलेशन यानी सीएफआर कार्यक्रम हुआ जिसमें भारत के विदेश मंत्री एस जयशंकर ने पाकिस्तान को आईना दिखाते हुए यह कहा कि मुद्दा ये नहीं है कि पाकिस्तान से बातचीत हो या ना हो, हर कोई अपने पड़ोसी मुल्क से बातचीत करना चाहता है, लेकिन मुद्दा ये है कि हम ऐसे देश से कैसे बातचीत कर सकते हैं जो लगातार आतंकवाद का संचालन कर रहा है। यानी इस बैठक के जरिए, इस कार्यक्रम के जरिए विदेश मंत्री एस जयशंकर ने पाकिस्तान को कड़ा संदेश दिया है। आपको बता दें, इस कार्यक्रम के जरिए भारत के विदेश मंत्री एस जयशंकर ने जम्मू कश्मीर से article 370 को हटाए जाने के बाद इस कार्यक्रम में भारत का पक्ष रखा और कहीं ना कहीं पाकिस्तान को जो लगातार वो जम्मू कश्मीर को लेकर सवाल खड़े कर रहा था और हिंदुस्तान पर आरोप मढ़ रहा था, उसको भी मुंह तोड़ जवाब दिया है। एस जयशंकर ने कहा है कि पाकिस्तान टेररिस्तान है और उससे बातचीत नहीं हो सकती जब तक वो अपने देश से आतंकवाद खत्म नहीं करेगा। साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि जम्मू कश्मीर को लेकर लगातार पाकिस्तान आतंक फैलाने की साजिश रच रहा है और लगातार वहां अशांति फैलाने की कोशिश कर रहा है। लगातार आपको बता दें, भारत की ओर से यही रुक रहा है कि जब तक पाकिस्तान अपने देश से आतंकवाद खत्म नहीं करेगा तब तक पाकिस्तान से कोई बातचीत नहीं हो सकती। विदेश मंत्री एस जयशंकर ने कहा कि पाकिस्तान से बातचीत करने में कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन टेररिस्तान से बातचीत नहीं हो सकती, क्योंकि जम्मू कश्मीर में वो लगातार अशांति फैलाने के लिए अपनी आतंक की फैक्ट्री चला रहा है और कहीं ना कहीं घाटी में पूरी तरीके से आतंक फैलाने की साजिश रच रहा है। तो साफ तौर पर अंतर्राष्ट्रीय मंच से भी विदेश मंत्री एस जयशंकर ने पाकिस्तान को कड़ी चेतावनी भी दी है और कहीं ना कहीं पाकिस्तान को जम्मू कश्मीर को लेकर वो जो तमाम सवाल हिंदुस्तान पर खड़ा कर रहा है कि जम्मू कश्मीर में हालात बेहद बदतर हैं और जिस तरीके के आरोप लगा रहा है उसको लेकर भी पाकिस्तान को मुंह तोड़ जवाब दिया है। एस जयशंकर ने पाकिस्तान के सवालों का जवाब देते हुए कहा है कि जम्मू कश्मीर में article 370 के हटाए जाने से पहले जिस तरीके से लगातार वहां हत्याएं हो रही थी, अलगाववादी वहां लगातार आतंक फैला रहे थे, उसको लेकर उन्होंने कहा कि 370 हटाए जाने के बाद से दरअसल सुरक्षा के लिहाज से वहां जिस तरीके की पाबंदियां लगाई गई हैं वो बेहद ज़रूरी है, क्योंकि इससे पहले उन्होंने तमाम बातों का जिक्र किया कि किस तरीके से बुरहान वानी आतंकी जो था उसकी हत्या हुई, उसके बाद से घाटी में आतंक फैलाया गया और लगातार तमाम बातों का जिक्र विदेश मंत्री ने किया, लेकिन साफ तौर पर पाकिस्तान को कड़ा संदेश दे दिया कि पाकिस्तान से बातचीत हो सकती है, लेकिन जब तक वो आतंकवाद खत्म नहीं करेगा तब तक कोई बातचीत नहीं होगी। और साफ तौर पर कहा कि टेररिस्तान है और उससे जब तक टेरर उसके देश में रहेगा तब तक कोई भी बातचीत पाकिस्तान से नहीं होगी। यानी लगातार पाकिस्तान अंतर्राष्ट्रीय मंच पर भी जलील हो रहा है, लेकिन बावजूद उसके कोई सीख नहीं ले पा रहा है। लेकिन देखना होगा कि आखिर पाकिस्तान कब तक संभलता है और कब तक इन तमाम बातों से सीखता है। न्यूज के अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब करें Delhi99.